जय श्री राधे। मित्रों, Vedic Rishi यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको चैत्र मास की शुक्ल पक्ष में जो एकादशी है उसका नाम कामदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कामदा एकादशी के विषय में पूछा, कहा प्रभु यह इस एकादशी का महात्म्य क्या है? इसके पहले हम भगवान नारायण को प्रणाम करते हैं। सशंख चक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलकौस्तुभश्रियं नमामि विष्णुं शीर्षा चतुर्भुजम्। युधिष्ठिर ने पूछा, हे वासुदेव, मेरा आप नमस्कार स्वीकार करें। यह बताएं, चैत्र शुक्ल पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है? भगवान श्री कृष्ण ने बोले, हे राजन, एकाग्रचित एकाग्रचित्त होकर यह पुरातन कथा सुनो, जिसे वशिष्ठ जी ने राजा दिलीप के पूछने पर यह बात बताई थी। कैसे? दिलीप ने पूछा महर्षि वशिष्ठ से कि भगवान, मैं एक बात जानना चाहता हूं, चैत्र मास के शुक्ल पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है? वशिष्ठ जी बोले, हे राजन, चैत्र शुक्ल पक्ष में कामदा नाम की एकादशी होती है। वह परम पुण्यमयी पाप रूपी ईंधन के लिए तो वह दावानल ही है। दावानल एक अग्नि होता है, वह सबको समाप्त कर देता है। प्राचीन काल की बात है, नागपुर नाम का एक सुंदर नगर था जहां सोने के महल बने हुए थे। उस नगर में पुंडरीक आदि महाभयंकर नाग निवास करते थे। पुंडरीक नाम का नाग उन दिनों वहां का राजा था और राज्य करता था। गंधर्व, किन्नर और अप्सराएं भी उस नगर में निवास करती थी। वहां एक श्रेष्ठ अप्सरा थी जिसका नाम ललिता।
था। उसके साथ ललित नाम वाला गंधर्व भी था। वे दोनों पति पत्नी के रूप में रहते थे। दोनों ही परस्पर काम से पीड़ित रहा करते थे। ललिता के हृदय में सदा पति की ही मूर्ति बसी रहती थी और ललित के हृदय में भी सुंदरी ललिता का नित्य निवास रहता था। एक दिन की बात है, नागराज पुंडरीक अपनी सभा में बैठकर मनोरंजन कर रहा था। उस समय ललित का गान हो रहा था, किंतु उसके साथ उसकी प्यारी ललिता नहीं थी। गाते गाते उसे ललिता का स्मरण हो गया। जैसे ही उसका ललिता का स्मरण होता है, उसके पैरों की गति रुक गई और जीभ लड़खड़ाने लगी। नागों में श्रेष्ठ कर्कोटक को ललित के मन का संताप ज्ञात हो गया। अतः उसने राजा पुंडरीक को उसके पैरों की गति रुकने एवं गान में त्रुटि होने की बात बता दी। कर्कोटक की बात सुनकर नागराज पुंडरीक की आँखें क्रोध से लाल हो उठी। उसने गाते हुए कामातुर ललित को शाप दिया, दुर्बुद्धे, तो मेरे सामने गान करते समय भी पत्नी के वशीभूत हो गया, इसलिए जा, आज से तू राक्षस हो जा। महाराज पुंडरीक के इतना कहते ही वह गंधर्व राक्षस के रूप में परिणित हो गया। भयंकर मुख, विकराल आँखें और देखने मात्र से भय को उत्पन्न करने वाला रूप, ऐसा राक्षस होकर वह कर्म का फल भोगने लगा और जंगल में इधर उधर भटकने लगा। उसकी पत्नी ललिता अपने पति की विकराल आकृति देख मन ही मन बहुत चिंतित हुई, भारी दुख से कष्ट पाने लगी और अपने पति के पीछे पीछे वह भी घूमने लगी। सोचने लगी, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, मेरे पति पाप से कष्ट पा रहे हैं। वह रोती हुई घने जंगलों में पति के पीछे पीछे घूमने लगी। वन में उसे एक सुंदर आश्रम दिखाई दिया, जहाँ एक शांत मुनि बैठे हुए थे। उनका किसी भी प्राणी के साथ कोई भी प्रकार का बैर विरोध नहीं था। सबके साथ वो प्रेम के वशीभूत होकर के वार्तालाप करते थे।
ललिता शीघ्रता के साथ वहाँ गई और मुनि को प्रणाम करके उनके सामने खड़ी हो गई। मुनि बड़े दयालु थे। उस दुखिहारी को देखकर वे इस प्रकार बोले, सुभे, तुम कौन हो? कहाँ से आई हो? मेरे सामने सच सच बता दो। ललिता ने कहा, हे महामुनि, वीर धन्वा नाम वाले एक गंधर्व हैं। मैं उन्हीं महात्मा की पुत्री हूँ। मेरा नाम ललिता है। मेरे स्वामी अपने पाप दोष के कारण राक्षस हो गए हैं। उनकी यह अवस्था देखकर मुझे चैन नहीं है। ब्राह्मण, इस समय मेरा जो कर्तव्य हो वह बतलाइए। विप्रवर, जिस पुण्य के द्वारा मेरे पति राक्षस भाव से छुटकारा पा जाएँ, उसका उपदेश मुझे करिए। ऋषि बोले, हे भद्रे, इस समय चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की कामदा नामक एकादशी तिथि है, आ रही है, जो सब पापों को हरने वाली और उत्तम है। तुम उसी का विधि पूर्वक व्रत करो और इस व्रत का जो पुण्य हो उसे अपने पति को दे डालो। पुण्य देने पर क्षण भर में ही उसके श्राप का दोष दूर हो जाएगा। राजन, मुनि का यह वचन सुनकर ललिता को बड़ा हर्ष हुआ। उसने एकादशी के दिन उपवास करके द्वादशी के दिन उस ब्रह्मर्षि के समीप ही भगवान वासुदेव श्री विग्रह के समक्ष अपने पति के उद्धार के लिए यह वचन कहा। संकल्प लिया कि मैंने जो वह कामदा नामक एकादशी का उपवास व्रत किया है, उसके पुण्य के प्रभाव से मेरे पति का राक्षस भाव दूर हो जाए। वशिष्ठ जी कहते हैं, ललिता के इतना कहते ही उसी क्षण ललित का पाप दूर हो गया। उसने अपने दिव्य देह धारण कर लिया, राक्षस भाव चला गया और वह पुनः गंधर्वत्व की प्राप्ति हुई। हे नृपश्रेष्ठ, वे दोनों पति पत्नी कामदा के प्रभाव से पहले की अपेक्षा भी अधिक सुंदर रूप धारण करके विमान पर विराजमान हो गए, होकर अत्यंत शोभा पाने लगे। यह जानकर इस एकादशी के व्रत का यत्नपूर्वक पालन करना चाहिए। मैंने लोगों के हित के लिए तुम्हारे सामने इस व्रत का वर्णन किया है। कामदा एकादशी ब्रह्महत्या आदि पापों तथा पिशाचत्व आदि दोषों से दूर करने वाली है। हे राजन, इनके पढ़ने और सुनने से वाजपेय यज्ञ का फल मिलता है। हम जब एकादशी का व्रत रखते हैं तो उस समय हमें प्रयत्न करना चाहिए कि विष्णु सहस्रनाम का पाठ हम अवश्य करें। सापोद्धार के साथ विष्णु सहस्रनाम का पाठ व्यक्ति को तीनों काल में करना चाहिए। जो गोपाल सहस्रनाम का पाठ करते हैं उन्हें भी चाहिए कि सुबह, दोपहर और शाम गोपाल सहस्रनाम का पाठ करें और उठ उस पाठ का प्रभाव स्वयं अनुभव कर सकते हैं। जय श्री राधे।